जैहिन सातियों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत थे हमारे योट्यूब चैनल पर सातियों हमारे एक सीरी चल रही थी उत्राखंड बियड प्रिविएस येर पेपर सॉलिशन की उसी के अंतरगत आज हम कुमाउं यूनिवर्सिटी का जो पिछले वर्स का प्रस्न पत्र है उसमें हिंदी सेक्षन को आज इस वीडियो में हल करेंगे तो डीटेल में हम एक से पचास प्रस्न को यहाँ पर देखने वाले हैं अगर आपको अन्य यूनिवर्सिटी के पेपर चाहिए जैसे स्रिदे सुमन, SSJU तो आप चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट उनकी सेपरेट देख सकते हैं वहाँ पर आपको काउंसलिंग के संबंद में स्ट्रेटजी, सिलेबस, फीस सारी डीटेल्स आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएगी जो लाइव सेसन है हमारा कॉशन आंसर का वो सारा सेक्षन आपको देखने को मिल जाएगा आप उनको जाकर देख सकते हैं तो चलिए सुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी देरी के बाकि अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल से जुड़ जाएगा हमारा टेलिग्राम गुरूप बे है एक तो मेन गुरूप है और दूसरा हमारा बियड़ वालों का जो डिसकसन गुरूप है आप उससे भी जुड़ सकते हैं पर आपको लेटेस्ट अपडेट मिलते रहेंगी वैसे भी यहाँ पर आपको उत्राखंड की सभी परिक्षों की तैयारी कराई जाती है तो चैनल से जुड़ सकते हैं चलिए सुरू करते हैं पहला प्रसन है हमारा हिंदी भासा के 50 प्रसनों को हम यहाँ पर देखने वाले है हिंदी साहित्य में काल विभाजन एवं उसका नामकरण का प्रियास सरवपर्थम किस ने किया तो सरवपर्थम किस ने किया यह पूछा गया है जोर्ज गेर्शन आप्शन बी को यहां पर आप टिक कल लेंगे इन्होंने ही काल विभाजन एवाम उसका नामकरण का प्रियास सरवर्थम किया था इसका ध्यान नखेंगे बढ़ते हैं अगले प्रस्न की तरफ अगला हमारा प्रस्न है काफी महतुपूर्ण प्रस्न है इसके संबंदित या इससे संबंदित एक न एक प्रस्न आपको हर बार देगने को मिलेगा आदिकाल को आदिकाल नाम किस विद्वान ने दिया देखिए आदिकाल को आदिकाल क्योंकि जो आदिकाल का समय था वो लगभग आठवी सतावदी से लेकर चौदवी सतावदी तक माना जाता है अप्रॉक्स तो इसको आदिकाल किसने कहा था ये आपका आदिकाल कहा था हजारी प्रसाद दुवेदी ने किसने कहा हजारी प्रस में पूछे जाते हैं इनको आप नोट डाउन कर सकते हैं ठीके इस आदिकाल को ही वीर गाथा काल भी कहा गया क्या वीर गाथा काल भी कहा गया और वीर गाथा काल कहा आपका राम चंदर सुकले यानि कि आचार्य राम चंदर सुकले ने कहा इसको आप नोट डाउन कर लीजि ने कहा वीर काल मिस्र बंदु ने भी इसका नाम करण किया ठीके मिस्र बंदु ने क्या कहा मिस्र बंदु ने इसको आरंभिक काल कहा क्या कहा आरंभिक काल कहा बीच बंद काल ये भी कई बार पूछा जाता है ठीके बीच बंद काल किस ने का तो ये कहा आपका महावीर प्रसाद दुवेदी, नोट डाउन कर लीजिए राम कुमार वर्मा ने इस काल को चारण काल कहा ठीके, आपको इस बार या किसी भी जो है पेपर में आपको ये देखने को मिल जाएगा कि हिंदी साहित्य का जो आदिकाल था उसको चारण काल किस कवी ने कहा तो चारण काल कहा आपका राम कुमार वर्मा ने राहुल संकृत्यायन राहुल संकृत्यायन ने भी क्या कहा है इसको सिद्ध सामंत काल इसको कहा है ठीके, इन सभी जो जो चीजे मैंने आपको बदाई इनमें से एक प्रस्ण आपको हर हमेशा देखने को मिलेगा इसका ध्यान लगना बढ़ते हैं लिए प्रस्ण की तरफ सिद्धों की भासा है सिद्धों की भासा क्या है ये पूछा गया है मूलता वो अबबरांस या हिंदी पुराने हिंदी लिखते थे लेकिन जो उनका एक भासा था वो संध्य है इसको कहा जाता है तो option C यहाँ पर बिल्कुल क्या हो जाएगा correct उत्तर हो जाएगा option C को आप यहाँ पर टिक कर लिजिए next question काफी important question है नाथ संप्रदाई को मानने वाले मूलता किसकी उपासना करते हैं नाथ समझ के आप जगनाथ या भगवान विश्ण को समझ रहे होंगे लेकिन जो नाथ संप्रदाई वाले हैं वो मूलता हा भगवान सिव की उपासना करते हैं ठीक है option A का बिलकुल exact answer हो जाएगा बढ़ते हैं अगले प्रस्म की तरफ निम्नलखित मैंसे कौन सुमेलित नहीं है इस से related प्रस्म भी आपको हमेसा देखने को मिलेगा ठीक है यहाँ पर पूछा गया है कि निम्न मैंसे कौन सुमेलित नहीं है ठीक है ठीक है तो इसमें पूछा गया है कि निम्नलखित मैंसे कौन सुमेलित नहीं है या कौन सा सही नहीं है तो option B को आप यहाँ पर टिकल लेंके द्वैता द्वैतवाद रामानुजाचारी यह क्या हो जाएगा आपका गलट है सुमेलित क्योंकि द्वैतवाद माधवाचारी राइट है अद्वैतवाद संकराचारी ने दिया था यह भी सही है सुद्धा द्वैतवाद वल्लवाचारी यह भी सही है लेकिन जो यह आपका द्वैता द्वैतवाद है यह आपका निम्बकाचारी ने दिया था ठीक है और जो रामानुजा चार्य है इन्होंने विस्सिष्टा द्वाइतवाद ठीक है इसको नोट डॉण कर लीजीगा विस्सिष्टा द्वाइतवाद इन्होंने दिया था next हमारा question है मीरा बाई के गुरु का नाम क्या है तो मीरा बाई के गुरु का नाम क्या है संत रविदास या रेदास ये आसन सा प्रस्नता नेक्ट है हमारा रामचरित मानस का प्रधान रस कौन सा है रामचरित मानस का प्रधान रस वैसे तो इसका जो प्रधान रस है ये है आपका भक्ति रस लेकिन यहां पर अगर देखें तो संत रस option A इसका राइट आंसर हो जाएगा नेक्ट क्वेशन निम्न में से कौन से रीतिकालीन कवी वीर रस के लिए प्रसिद्ध हैं तो भूसन इसका हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा option A ये कह है रीतिकालीन कवी तो है ही साथ में वीर रस के लिए प्रसिद्ध हैं नेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट हैं ठीक है क्योंकि कुमाव युनिवर्सिटी हो या स्रीदेश मनी किसी भी युनिवर्सिटी का ब्याट एंट्रेंस इक्जाम दे रहे हैं और उसमें आपने अप्सनल में हिंदी रख रखा है तो क्योंकि साहिते से रेलेटेड ज़्यादा पूछे जाते हैं प्रस्न तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा बाकी चैनल से जोड़ सकते हैं अन्नी वीडियोस के लिए अपडेट के लिए भीतर भीतर सबरस चुसे हसी हसी के तन मन धन मुसे किस कवी की काव्य पंक्तियां हैं तो यह है आपका भारतेंदू हरीश्चंद्र 11 में का हो जाएगा ऑप्सन डी बढ़ते हैं अगले प्रस्न की तरफ खड़ी बोली का प्रथम महा काव्य है देखिए ये प्रस्न आपको कई बार देखने को मिलेगा क्योंकि इंपोर्टेंड है स्टार मार्कर के इसको आपनों डाउन कर सकते हैं प्रिया प्रवास ऑप्सन डीस का राइट आंसर हो जाएगा अब बात करें यह किसकी रचना है तो प्रिया प्रवास आपका लिखा था अयोध्या सिंग उपाध्य हरियोध ने यह लिखा था अयोध्या सिंग उपाध्याय हरियोध ने यह लिखा था लिखा था नेक्श क्वेश्चन है हमारा इति वृत्तात्मक्ता किस युग की प्रमक विशेस्ता है तो दुवेदी युग ऑप्सन इसका बी राइट आंसर हो जाएगा बढ़ते हैं नौट डाउन कर सकते हैं कई बार ये प्रस्ण भी आपको से पूछा जा सकता है कामाईनी की रचना किसने की तो प्रस्ण महीं है आप इसको नौट डाउन जरूर करें स्री सुमित्रा नंदन पंत को किस काववे कृत पर ज्यान पीट पुरुसकार दिया गया किस पर दिया नेक्श कॉशन हालावाद के प्रवर्थग कौन माने जाते हैं ये माने जाते हैं आपका हरी वर्सराय बच्चन देखिए अभी तक जो प्रस्ण हमने पड़े उनको देखकर आपको अंदेशा लग गया होगा कि कैसे प्रस्ण आपर पूछे जाते हैं ज्यादा तर हिंदी साइस्ते से और जो प्रमुख रचनाएं हैं प्रमुख निवन्द हैं प्रमुख कविताएं हैं दसवी बारवी के जो चैप्टर से उनी से रिलेटेर यहाँ पर आपको प्रसन देखने को मिलेंगे हलांकि कुछ बहुत जो पुस्प की अभिलासा किस कवी की कविता है यह आपका माखन लाल चतुरवेदी नेक्श क्वेशन प्रसिद्ध कविता स्वानों को मिलता है दूद वस्त्र भूखे बाल अकुलाते हैं मा की हड़ी से चिपक ठिटर जाड़ों की राद पिताते हैं इसके रचियता कौन है रा यहाँ पर नेक्श कर्चिन प्रगतिसील लेखक संग यानि की प्रोग्रेसिव राइटर जो आपका और्गनाजिशन संग था इसकी प्रतम अध्धिक्षता किसने की ती या किस महानुभाव ने की थी यह की थी आपका प्रेमचंद जीने यानि की मुनसी प्रेमचंद जीन ठीक है और कई बार ये पूछा जाता है कि ये इसकी स्थापना जो है जो इसका प्रथम सम्मिलन कई बार पूछा गया है प्रथम सम्मिलन आपका हुआ था 1936 इसवेव में लखनों में ठीक है और प्रथम अध्यक्षकॉंते मुंसी प्रेमचंद नागारजन को किस काविकरत के लिए अकादमी साहित्य पुरसकार प्रदान किया गया था तो ये था आपका पत्रहीन नगन गाज अप्सन सी को टिक कल लेंगे हो सकते हैं नौट डॉन भी कर सकते हैं बार बार वीडियो को देखेंगे तो आपको ये प्रसन कंधस्त हो जाएं लेकिन कई बार हम एक्स्टा दिमाग लगा लेते हैं और तार सब तक दिया है सोच करके साथ नहीं करेंगे लेकिन इसका सही उत्तर है साथ ओप्सन ए सब तक ठीक है इसके अगर हम सभी कवियों की मैं बात करूँ आप नोट डाउन कर लीजिएगा मैं लिखूंगा नहीं प्रभाकर माजवेब गरिजा कुमार माथूर राम विलास सर्मा एवं अगे यह यहाँ पर इन कवियों की रचनाई इसमें संकलित है नोट डाउन कर लीजिए नेक्श क्षिन पारिक्षा गुरु उपन्यास के लेख का नाम आपने बच्चमन में कई बार पढ़ा होगा औ और पहले तो आपको आता होगा परिक्षा गुरु आपका लिखा था लाला स्रीनिवास दास ने ठीक है हिंदी का यह पहला उपन्यास भी इसको वाना जाता है नेक्श क्षिन उपन्यास मिसहाय हिंदू इसके रचनाकार का नाम क्या है तो राधा क्रिशन दास कई बार आधा क्रिशन दास इसको याद रखेगा 23rd का हमारा उत्तर होगा option B बलते हैं अगले प्रस्न की तरफ मुनसी प्रेमचंद की किस कहानी के प्रमग पात्रों के नाम घीसु एवं माधव है देखे मैंने आपको बताया तो घीसु और माधव आपका कफन एक कहानी है उसी के क क्या है पात्र है यानि कि कैरेक्टर है कहानी गुंडा के लेख का नाम क्या है तो कहानी गुंडा के लेख का नाम है आपका जैसंकर प्रसाथ बढ़ते हैं अगले प्रस्न की तरफ अगर आपको जी के इंगलिस या टीचिंग एप्टिट्यूड या फिर साइंस या आर्ट optional paper के previous year paper चाहिए तो channel पर जाकर visit कर सकते हैं अमारी जो playlist है या फिर आप अगर आपको paper PDF फर्म में चाहिए तो टेलेग्राम गुरूप में जुड़ सकते हैं link आपको about section में मिल जाएगा अपना अपना जूता नाटक के लेखक कौन है अपना अपना जूता नाटक के आपके लेखक हैं यह हैं लक्षमी कांत वर्मा option A को टिकल लीजिए next question ताज महल के आशू नाटक बहुरंगी एकांकी के लेखक का नाम है धर्मवीर भारती को आप यहाँ पर क्या कर लेंगे टिकल लेंगे option ठीक है इसका जो उत्तर होगा हमारा लक्षमी, नारायन, लाल option D को यहाँ पर टिकल लेंगे तो 27 का option D हो जाएगा सिव संभू के चिठे के लेखक है सिव संभू के चिठे के लेखक कौन है आपका बाल मुकुन्द गुप्त कई बार इनके आपने जो है कविताई पढ़ी होंगी निबंद ठेले पर हिमाले के लेखक कौन है तो यह हो जाएगा आपका धर्मवीर भारती ठीक है, 29 का आपका होना चाहिए option C next question हमारा माक्सवादी आलोचक ठीक है, माक्सवादी आलोचक नहीं है, निबंद बैसे उस साहित्यकार का नाम चाहिए देखिए यहाँ पर आगर आप देखेंगे नामवर सिंग, सांति प्रिया, सीवदान सिंग यह कह है, माक्सवादी आलोचक है, लेकिन यहाँ पर पूछा गया है कि जो नहीं है, तो वो आपका होना चाहिए यहाँ पर, थट्टी का हो जाएगा option C, ठीक है सांति प्रिया, दुवेदी इसका सही उतर है, यह कह है माक्सवादी आलोचक नहीं है उस साहित्यकार का नाम हमें यहाँ पर छाड़ना था, ठीक है next question, आवारा मसीहा में किसकी जीवनी है, आवारा मसीहा में किसकी जीवनी है कई बार इसमें कन्फ्यूज हो जाएंगे, क्योंकि जो आवारा मसीहा है वो आपका लिखा था, विष्ण प्रभाकर ने, ठीक है, कई बार आप कन्फ्यूज हो जाएंगे, इसमें लेकिन पूछा गया है कि किसकी जीवनी है ठीक है किसकी जीवनी है तो ये है आपका सरतचंद यानि कि सरतचंद चट्वपाध्य है इनका पूरा नाम है इनकी क्या है ये जीवनी है क्रान्तिपत का पतिख आत्मकता के लेखक का नाम है तो बाबा पत्रिवी सिंग आजाद option A इसका right answer हमारा हो जाएगा आप देख रहे होंगे काफी important question है और थोड़े बहुत जो है कठिन प्रसंद भी है क्योंकि आपने हिंदी साहित अगर नहीं पढ़ रखा है तो आपको ये कठिन लग रहे होंगे बाकि अगर आप देखें लेखक, रचनाय, हिंदी, साहित्य और थोड़ा सा इसका इतिहाद जाने का परेदन करें तो उसी से प्रसंद यहाँ आपको देखने को मिलेंगे पत्रिका पाखी किस अस्तान से प्रकासित की जाती है तो नॉइडा अप्सन सी हो जाएगा इसका सही उत्तर देवनागरी लिपिका जो प्रियोक किया गया था वो कौन से सताब्द में यह किया गया था देखिए जो कुमाव यूनिवसिटी ने इसका उत्तर दिया है वो है नवी और दसमी सताब्दि में इसका उत्तर दे रख है पिछले वर्स नेक्ट क्वेशन भारती सम्मिधान के किस अनुचित में यहां कहा गया है कि संग की जो राजफासा होगी वो हिंदी होगी वो है आपका आनुच्छे 343 ओप्सन डी हो जाएगा और देवनागरी क्या होगी लिपी होगी नेक्ट क्वेशन हमारा 36 पर हम यहां पर पहुँच गये हैं अन्तिम प्रस्न प्रस्न यहां पर बचे हुए है वर्स 2021 में हिंदी साहित के लिए किस लेखक को साहित अकादमे पुरुसकार दिया गया यह काफी इंपोर्टन क्वेशन है अगर आप इस वर्स ब्यट का फॉर्म बढ़ रहे हैं तो इस साल और पिछले साल एक दो सालों का आप यह याद रखके चले क्योंकि प्रस्न यह बन सकता है तो 2021 में कौन थे? 2021 में थे आपके दया प्रकास सिन्हा को हिंदी साहित अकादमे पुरुसकार दिया गया अगर बात करें 2022 की तो यह हैं आपके बद्री नारायन को यह पुरुसकार दिया गया बद्री नारायन को यह पुरुसकार दिया गया कौन सा कविता संग्र है? ये है आपका तुमड़ी के सब्ड राइट नेक्श क्वेशन वाक्यम रसात्मकम कावड्यम किसका क्या है कथन है इसका राइट आंसर होगा अमारा अप्सन C आचारिय विश्वनाद 37 का हो जाएगा हमारा अप्सन C नाटे सास्त के रचाईता हैं तो भरत मुनी ठीक है अप्सन B को ठीक कर लेंगे नेक्श क्वेशन अनुकरण एवं विरेचन सिध्धान्थ के प्रवर्तक है अनुकरण एवं विरेचन चो सिध्धान्थ दिया था ये आपका दिया था किसने अरस्तो अप्सन B राइट आंसर हो जाएगा नेक्श क्वेशन अब हमारा यहाँ पर भ्याकरण सिध्ध सम्मदित प्रस्नु यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे नीमन नीचे दिये गए हिंदी भासा के तालव्य व्यंजन च्छाटिए तालव्य व्यंजन च्छाड़ना है तो पो, फो, भो, भो option D's का right answer हो जाएगा ठीक है ये क्या हो जाएंगे तालव्य व्यंजन देखिए अगला प्रस्न है हमारा नीचे दिये गए हिंदी भासा के तालव्य व्यंजन छाटिये तालव्य व्यंजन का क्या अर्थवा जो तालू के पिछले भाग से हमारा जो है जीब के पिछले भाग से हमारा क्या है तालू का इस पर सो होता है इन वेंजनों को बोल में अगर आप चो चो जो जो एक बार ट्राइ भी करेंगे आप खुद ट्राइ कर लिजी तो आपका जो जीव का पिछला हिस्से है वो तालो को टच करते हैं तो ताला भी विंजनी कहलाते हैं अप्शन A यहाँ पर बिल्कुल सटी गुत्तर निम्न में अघोस वर्ण कौन सा है औ, सौ, हो और जो इसमें से अघोस वर्ण पूछा गया है तो सौ इसका राइट अंसर हो जाएगा अप्शन B हिंदी भासा में लिंग की दरिश्टी से दही सब्द क्या है तो दही आपका पुल्लिंग हो जाएगा आप अगर इसका वाक्या प्रियोग करेंगे मैंने दही खाई यह देखकर आपको लग रहा होगा कि यह स्त्रिलंग होगा लेकिन यह कहा है एक अपवाद है तो यह पुल्लिंग है और जो संस्कृत भासा में अगर हम बात करें तो यह पुन्सक लिंग है लेकिन हिंदी भासा पूछा गया है तो पुल्लिंग हो जाएगा नेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट उगर तड़ाख होता है आपका सरोवर या तालाब Next question अरवाचीन सब्द का विलूम सब्द छाटी है अरवाचीन का आर्थ होता है आपका आधुनिक तो आधुनिक का क्या होगा opposite यह होगा आपका प्राचीन Option B is right answer Next question काफी important question आपको देखनी को मिल ले होगे नीचे दिये गए सब्दों में से वहाँ इस्तरी जिसका पती परदे से आने वाला हो के लिए एक सब्द क्या होगा ठीक है तो option A इसका सही उत्तर हो जाएगा आग मिश्यत पति का यानिकि आग मिश्यत पति का option A right answer next question नीचे दिये गए सब्दों में से तत्सम सब्द का चायन कीजिए तो विवाह इसका right answer हो जाएगा option C पवन में कौन सी संदी है पवन आपका अगर इसका संद विछित करेंगे बादन आनि यानिकि O और O को मिलके अउ बन रहा है ठीके तो यहाँ पर आपका संदी कौन सी होगी तो 49 का आपका होना चाहिए ठीके अयादी संदी 49 का आपका अयादी संदी next question नीचे दिये गए सब्दों में से वर्तनी की दृष्टी से सुद्ध सब्द छाटिए तो अनुग्रहित इस प्रकार से यहाँ पर आपका होना चाहिए ठीके अनुग्रहित option B इसका right answer हो जाएगा अनुग्रहित option B इसका सही उत्तर है तो यह हमारे 50 प्रस्न थे किसके हिंदी सेक्षन के बाकी अंग्री जी का जल्द ही आपको upload देखने को मिलेगा और जी के अन्य जो आपके section है जल्द ही upload हो जाएगे कई सारे uploaded हैं आप जाकर चैनल पर देखिए जुड़े रहें धन्यवाद